जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सूर्य ग्रहण की जानकारी देने जा रहे हैं कि साल का दूसरा और आखिरी सूर्य
दो अक्टूबर बुधवार।
लगने जा रहा है। इस दिन सर्वपितृ अमावस्या भी है और ज्योतिष शास्त्र में सूर्य ग्रहण की घटना को महत्वपूर्ण खगोलीय घटना मानी गई है। ग्रहण का वैज्ञानिक के साथ साथ देखिए धार्मिक महत्व माना जाता है। और ये सूर्य ग्रहण देखिए भारत में दिखाई देगा या नहीं, भारत में जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको सावधानी रखने की आवश्यकता है कि नहीं, उनकी संपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं। साथ ही दोस्तों सूर्य ग्रहण के दौरान देखिए सभी राशियों पर प्रभाव अवश्य ही पड़ता है, तो कौन सी राशियों को विशेष लाभ मिलने के योग बन रहे हैं और कौन सी राशियों को विशेष सावधानी रखने की आवश्यकता है उसकी भी जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों इसमें जो भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं ये पंचांग के अनुसार आपको जानकारी दी जा रही है, किन किन देशों में ये दिखाई देने वाला है और वहाँ पर क्या सावधानी रखनी चाहिए उसकी भी हम जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आपको सूर्य ग्रहण का समय बताने जा रहे हैं। भारत के समय अनुसार साल का दूसरा सूर्य ग्रहण
दो अक्टूबर बुधवार।
देखिए रात को आठ बजकर चौंतीस मिनट पर प्रारंभ होगा और रात को दो बजकर पच्चीस मिनट पर इसका समापन होगा। दोस्तों सूर्य ग्रहण के दौरान देखिए बारह घंटे पहले ही सूतक काल प्रारंभ हो जाता है। सूतक काल में पाठ पूजा की मनाही की जाती है। इस अवधि में मंदिर के कपाटों को बंद कर दिया जाता है और ये जो सूर्य ग्रहण है देखिए भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए भारत में इसका मतलब सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। आप अपनी पाठ पूजा कर सकते हैं और इस दिन सर्वपितृ अमावस्या है तो इस दिन आपको उपाय अवश्य करना चाहिए। वीडियो के आखिर में हम आपको एक उपाय बताने वाले हैं जिसको करने से आपको अपने पितरों का आशीर्वाद अवश्य ही प्राप्त होगा। ये सूर्य ग्रहण देखिए कन्या राशि में और चित्रा नक्षत्र में लगने जा रहा है। इस दिन सूर्य का गोचर भी होने जा रहा है। ग्रहण काल में कुछ राशियों को विशेष सावधानी रखने की आवश्यकता है। दोस्तों इस सूर्य ग्रहण को काफी महत्वपूर्ण सूर्य ग्रहण माना जा रहा है। ये कन्या राशि के अंदर लगने जा रहा है। कन्या राशि के अलावा देखिए मेष, कर्क, तुला और मकर राशि के जातकों को भी विशेष सावधानी रखने की आवश्यकता है। दोस्तों ये जो सूर्य ग्रहण है भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए आपको मतलब भारत में जो लोग रहते हैं उनको कोई भी नियम मतलब करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जो लोग विदेशों में रहते हैं उनके लिए पूरी मतलब जो सूर्य ग्रहण के नियम हैं उनका पालन करना चाहिए। और विशेष रूप से जो गर्भवती महिलाएं हैं ग्रहण के दौरान देखिए सोना काटना यानी नुकीली चीज़ों का प्रयोग करना, खाना पकाना, गैस जलाना, कपड़े धोना या सूर्य ग्रहण के दौरान बिल्कुल भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि जो ग्रहण का जो प्रभाव है वो होने वाले बच्चे पर माना जाता है और जो भी गर्भवती महिला करती है तो उसका प्रभाव मतलब उसके होने वाले शिशु पर पड़ता है। इसीलिए गर्भवती महिला को शास्त्रों में भी कहा गया है कि सूर्य ग्रहण के दौरान विशेष सावधानी अवश्य रखनी चाहिए।
जितना हो सके कमरे में ही रहना चाहिए और खाने पीने की चीज़ों में तुलसी जरूर डाल के रखनी चाहिए। और सूर्य ग्रहण के दौरान आप सूर्य से संबंधित वस्तुओं का दान कर सकते हैं, लाल वस्तुओं का दान कर सकते हैं, मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं, यानी आप जप कर सकते हैं। मतलब आप किताबों को स्पर्श नहीं कर सकते, लेकिन मुंह से जाप अवश्य ही कर सकते हैं। ये सूर्य ग्रहण देखिए जिन जिन देशों में दिखाई देगा उसकी जानकारी दे रहे हैं दोस्तों। ये सूर्य ग्रहण उत्तरी America, Canada, British Virgin Island, Mexico, Argentina, Colombia, Cuba, Peru, Uruguay, Antigua, Jamaica, Haiti, Paraguay, Brazil, Bahamas और बारबाडोस आदि स्थानों पर दिखाई देगा। इन देशों में जो भी गर्भवती महिलाएं रहती हैं उन्हें सूर्य ग्रहण के नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए। दोस्तों अब जानते हैं कि ये सूर्य ग्रहण किस प्रकार का लगने वाला है। देखिए, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आ जाता है तो इस घटना को सूर्य ग्रहण कहते हैं। साल का दूसरा और आखिरी सूर्य ग्रहण कंकराकृति सूर्य ग्रहण होगा। इसमें चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह से ढक नहीं पाता। धरती से देखने पर सूर्य का बाहरी हिस्सा किसी कंगन की तरह चमकता हुआ दिखाई देता है। दोस्तों अब जान लेते हैं राशियों पर प्रभाव। देखिए, सूर्य ग्रहण का जो प्रभाव है सभी राशियों पर रहता है। कुछ राशियों पर इसका मतलब शुभ फल होता है तो कुछ राशियों को सावधानी रखने की भी आवश्यकता होती है। दोस्तों हमने पहले भी आपको जिन राशियों को सावधानी रखने की आवश्यकता है उसकी जानकारी दी थी। यानी ये सूर्य ग्रहण चंद कन्या राशि के अंदर लगने जा रहा है तो कन्या राशि, मेष, कर्क, तुला और मकर राशि के जातकों को विशेष सावधानी अवश्य रखनी चाहिए। और इसके अलावा जो अन्य राशियां हैं उनको विशेष शुभ फल की प्राप्ति होगी। इनको धन लाभ के योग बनेंगे, आर्थिक क्षेत्र इनका मजबूत होगा, साथ ही साथ संतान सुख के भी बहुत अच्छे योग बनेंगे। आगामी आने वाला जो समय है इन राशियों के लिए विशेष लाभदायक रहेगा। इन राशियों में सबसे पहली जो राशि है वो है वृष, मिथुन, सिंह, धनु, कुंभ और मीन। ये राशियों को विशेष लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों इस दिन देखिए पितृ अमावस्या है तो आप अपने पितरों का तर्पण तो अवश्य ही करें, साथ ही आपको जो हम उपाय बता रहे हैं इसको भी आप अवश्य करें। दोस्तों आपको मतलब सुबह से शाम तक कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। अगर आपके घर के आसपास कहीं बहता हुआ पानी है, देखिए स्वच्छ बहता हुआ पानी होना चाहिए, यानी कोई तालाब नदी हो वहां पर आप इस उपाय को कर सकते हैं, नहीं तो आप पीपल वृक्ष के नीचे इस उपाय को करें। आपको देखिए तीन मुट्ठी काले तिल लेने हैं और आपको तीन बार आपको तिलों को अपने दोनों हाथों में रखकर इस मंत्र को बोलना है तीन बार। ओम सर्व पितृभ्यो तर्पयामि, ओम सर्व पितृभ्यो तर्पयामि। इस प्रकार आपको तीन बार उच्चारण करके आपको काले तिलों को बहते हुए जल में छोड़ देना है। दोस्तों, आप इस उपाय को मतलब किसी नदी या बहते हुए पानी के पास कर सकते हैं और वहाँ पर आपको एक दोने में मतलब दीपक जलाना है अपने पितरों के नाम से और उस दीपक को भी आपको बहते हुए पानी में मतलब छोड़ देना है। दोस्तों, अगर आपके घर के आसपास बहता हुआ पानी नहीं है तो आप पीपल वृक्ष के नीचे भी इसी प्रकार तीन बार आपको काले तिल लेने हैं और तीन तीन बार आपको इस मंत्र का उच्चारण करते हुए उन काले तिलों को पीपल की जड़ में छोड़ देना है और पीपल वृक्ष के नीचे ही आपको अपने पितरों के नाम से मतलब दीपक जलाना है। जल के अंदर भी आप जला सकते हैं, जैसे परात में आप जल रख के जला सकते हैं, नहीं तो आप पीपल वृक्ष के नीचे मतलब दीपक जलाकर आ जाएं और इस तरह से प्रार्थना करें तो आपको अपने पितरों का आशीर्वाद अवश्य ही प्राप्त होगा। कहते हैं पितृ अमावस्या के दिन अगर छोटा सा भी उपाय कर लिया जाए तो हमारे पितर हमसे प्रसन्न हो जाते हैं। तो दोस्तों, इस दिन ये छोटा सा उपाय अवश्य करें। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय।